Hello friends, मैं हूं अजीज शेख। आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं रिव्यू करने वाला हूं netflix की सीरीज ragnarok के सीजन टू को, जिसे फाइनली मैंने देख लिया है। और ठीक इसके पहले ही सीजन की तरह इसके सीजन टू को भी हिंदी में रिलीज नहीं किया गया, जिसका रीजन आपको इस सीरीज को देखकर काफी अच्छी तरीके से पता चल जाता है कि netflix वालों ने इस शो को हिंदी में डब क्यों नहीं किया है। लेकिन अब फिर भी मुझे लगता है कि वक्त आ गया है कि netflix वालों को ragnarok की इस सीरीज को हिंदी में डब कर देना चाहिए, जिनकी डिटेल्स के बारे में मैं आगे बात करूंगा, यानी कि इंट्रो के बाद। और अब इसकी कहानी की बात करें तो कहानी को ठीक वहीं से पिक किया गया है जहां से इसके सीजन वन को खत्म किया गया था, यानी कि एक बैटल जो मगने और विदार के बीच चल रही थी। और उसके बाद बाकी की स्टोरी में वही सारी की सारी चीजें हमें देखने मिलती है जो हमने इसके सीजन वन में देखी है। यानी कि मगने अब भी अपनी पावर्स को लेकर कई सारी चीजों को ढूंढने के पीछे पड़ा है और साथ ही साथ विदार की फैमिली को रोकने के भी, जिसके कारण से नॉर्विक टाउन क्लाइमेट चेंज का सामना कर रहा है। और इस मैसेज को सीरीज में बहुत ही अच्छी तरीके से पिक भी किया गया है, ठीक इसके सीजन वन की तरह। यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी मैग्ने के लिए अब भी वैसी ही है, लेकिन इस बार उसे पता है कि उसे सामना किन लोगों से करना है। लेकिन ये सब कुछ मैग्ने अकेले तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता, यानी कि इस बार सीजन टू में कुछ नए कैरेक्टर्स को भी इंक्लूड किया जाएगा, जो शायद से हो सकता है कि मैग्ने का साथ दे या फिर नहीं भी, क्योंकि ये एक स्पॉइलर फ्री रिव्यू है जिसमें मैं आपको ये सारी की सारी डिटेल्स नहीं दे सकता। बस यही बता सकता हूँ कि क्या आपको आपका कीमती समय ragnarok के सीजन टू को देना भी चाहिए या नहीं, जिसके दूसरे सीजन में भी हमें पूरे छह एपिसोड्स ही देखने मिलते हैं और हर एक एपिसोड की लेंथ ठीक इसके पहले सीजन की तरह 40 से 45 मिनट की है, जो कि आपका अच्छा खासा टाइम लेती है। तो चलिए उसी टाइम को बचाते हुए इस वीडियो में आपके वो सारे के सारे डाउट्स को क्लियर करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो मैंने जो बात आपको इंट्रो के पहले बताई है इसके सीजन टू को लेकर, मैं उस पर अब भी कायम हूँ कि सीजन टू सीजन वन को ही फॉलो करते हुए आगे बढ़ रहा है, लेकिन उसी सेम स्टोरी को दिखाकर। जी हाँ, इस स्टोरी में कुछ भी ज्यादा बदलाव नहीं किए गए सिवाय कैरेक्टर्स के डेवलपमेंट के, और हाँ स्टोरी की प्रेजेंटेशन करने के हिसाब से भी, जिसे देखकर मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं इस बार netflix की इस ragnarok की सीरीज के सीजन वन को ही एक काफी अच्छी तरीके से डेवलप हुआ देख रहा हूँ, यानी कि छोटा सा रिबूट वर्जन। लेकिन इसमें जो ट्विस्ट है वो है कैरेक्टर्स की डेवलपमेंट, जिसकी शुरुआत इसके सीजन वन में की गई थी और उसी के चलते इसका सीजन वन सीजन टू से अलग बनता है। और हाँ, ये भी श्योर है कि काफी ज्यादा बेटर, लेकिन फर्स्ट सीजन में जो प्रॉब्लम थी वो इसके सीजन टू में भी वैसी ही है, यानी कि स्टोरी का पेस जो हिसाब से काफी ज्यादा स्लो ही चल रहा है। इसे देखकर ये चीज भी बिल्कुल साफ साफ समझ आ जाती है कि क्रिएटर्स इस शो को लंबा खींचना चाहते हैं, इसीलिए इस बार भी इसके सीजन टू को एक हाई पॉइंट पर तो खत्म किया गया है, यही उम्मीद के साथ कि सीजन टू में काफी बड़ा धमाका होगा, जो कि लोगों को इसके सीजन वन के एंड के टाइम पर भी लगा था। लेकिन अनफॉर्चुनेट सीजन वन की तरह इसमें भी एक्शन उतने ही ज्यादा कम है, बट जैसे कि मैंने कहा कैरेक्टर्स की डेवलपमेंट काफी ज्यादा अच्छी चल रही है। बाकी शो की जो सबसे ज्यादा तारीफ करने वाली चीज है वो कैरेक्टर्स के अलावा इसकी लोकेशंस है, जिसे देखकर सच में बहुत ज्यादा सुकून होता है और उसी सुकून के चलते आप इसके सीजन टू को भी देख लेते हो।
भले से ही बोर होते हुए, क्योंकि इस शो को सभी ऑडियंस को ध्यान में रखकर बिल्कुल भी नहीं बनाया गया। बाकी बात करें शो के डायरेक्शन की तो उसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि शो का डायरेक्शन कितना ज्यादा अच्छा है। इसके अलावा शो का बीजीएम भी ठीक ठाक है, बट शो की एडिटिंग नहीं। और अब शो की बाकी डिटेल्स मैं इसकी रेटिंग के टाइम पर डिस्कस कर लेता हूँ, जिनमें अगर मैं बात करूँ शो के एक्शन की तो एक्शन के लिए रेटिंग बनती है पांच में से इस बार एक स्टार की, लेकिन उससे ज्यादा की बिल्कुल भी नहीं। बाकी कॉमेडी के लिए रेटिंग इस बार पांच में से जीरो स्टार की है और ड्रामा के लिए मैं इस शो को इस बार पांच में से साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दूंगा और सस्पेंस के लिए पांच में से दो स्टार बिल्कुल ठीक रहेंगे, क्योंकि नॉर्स मैथोलॉजी के बारे में मुझे काफी ज्यादा पता है और I hope आप सभी को भी, क्योंकि एमसीयू के यूनिवर्स में हमने थॉर और उसके पूरे के पूरे यूनिवर्स को काफी अच्छी तरीके से बिल्ड होता हुआ देखा है, लेकिन वो एक फिक्शन वर्ल्ड है और इस शो को रियलिटी में रखकर बनाया गया है कि अगर थॉर हमारी दुनिया में होता तो उसकी ओरिजिन किस तरीके से शुरू होती। इसके अलावा वाइकिंग्स जैसे शो में भी हमने नॉर्स मैथोलॉजी के बारे में काफी कुछ सीखा है और ये शो भी हमें थोड़ा बहुत अपग्रेड कर देता है। और अब बात करें इसके हॉरर और थ्रिल की, तो इस कैटेगरी में मैं इस शो को थ्रिल के एलिमेंट को ध्यान में रखकर पांच में से ढाई स्टार की रेटिंग दूंगा। बाकी मासेस ऑडियंस और क्रिटिक्स की बात करें तो उनकी नजर में ये शो बी की रेटिंग डिजर्व करता है। और बात करें मेरी तो मैं इस बार इसके सीजन टू को बी प्लस की रेटिंग दूंगा, यानी कि एक टाइम पास सा बनाया गया अच्छा सा एंटरटेनिंग शो, जिसके पहले सीजन को आपने देखा है तो ही इस शो को देखिएगा, वरना बिल्कुल भी नहीं। वेल तो ये था मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस netflix पर रिलीज हुई RAGNAROK के सीजन टू की सीरीज को लेकर कि मुझे पर्सनली ये शो कितना ज्यादा पसंद आया है और कितना नहीं। बाकी आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा और हाँ, इस वीडियो को लाइक कर कर भी। तो चलिए अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को एंजॉय कीजिए और टिल then bye.